मेरो आपमियता आजो नेद्रामा जान अगाड़ी को ध्यान एस बारे चर्चा गरो नेद्रामा जानो पुर्व ध्यान सहित जाना सके उभने, ध्यानमा रहे रहे रेह उभने, ध्यान को अभस्था यलिह नेद्रामा जानो भन्दा पुर्व रहे उभने उसको निज्रामा जन सपना रहांचर। तियो हल भाहरणचर। थियो विश्तारे हल भाहरणचर। यौनि उसको निज्रामा जनुपुर्व को ध्यान को योग्यता को आधार मा उसको सपना लाई हल गर दे लगना सकीन छो इसो तो यो ध्यानले मात्राई उसको सपना को इस्तिती को समग्र रूप को ब्याख्या गर शकिन दैना उचको जेतन इस्तर नहीं उच्छो उचको जेतन इस्तर नहीं सुरिये इस्तिती मक्छे इस्तिती अलावकीक इस्तिती त्यों अस्थित्तुको बोध तो स्वेम्मा रहने छे मता को आधारमा नी मापन गर्न सकें छो उसको सपना लाई पुण रुपले बिश्राम देर निद्रा लाई खीक संगा भोग गर्न सकें भने जिवन को आधार निद्रा हो दीन को कारे छे मता को आधार निद्रा हो जिवन को जुन्तिन चर्या कुझ्जी महत्तो छो एस महत्तो लाई उज्यागर करन को लागी निद्रा अत्तिन्त विश्राम पुरुवक सहाज रो मुक्त इस्थितिको रहन परदाच शपना बाट मुक्त रहन परदाच अतो इसको लागी शुत्न भन्न अगाडिको ध्यान साधना जोड़न उपयोगत हम्छ एदिन निद्रा सहाज भयो भने निद्रा पून भयो भने यो विश्राम और गही राई पुरुवक भयो भने जिबन को उर्जा फिर और कुद्दिन गर्ने कारेच्य मता रोश को ताजापन सुभाविक रुप को रहांचा और मानभी इस्तर को रहांचा और उच्छ इस्तर को रहांचा अत्वा निद्रा सभी भन्दा मोहत्तो पून आधार हो अब ध्यान माने जाओं शुत्न पुर्वा एधी सुन्नेता को अनुभाव जो ध्यान साधना दिन में जुन्शुकी समय गर्चन सुन्नेता को अनुभाव सुन्नेता को अभ्यास गर्चन उनिहरुको लागित रात्र को ध्यान आवसिक छाईना सुत्य पचे सुन्नेता को अनुभाव मा थोरे बेर रहन्दै निद्रा मा जाने हो भने यो सहल्च उस्वतहरुक मा गहीरो निद्रा मा जाना सक्छ रपोन निद्रा भोगना सक्छ एजी सुन्नेता को अनुभाव यो अभ्यास तेती लाम चाईना रो साधक हो फिर उसको सपना ये उसलाई दिन्चर्यामा बाधा दिन्चवत जो अनिद्रा को इस्तितिमा छो जो अनिद्रा को सिकार छो साधान मानिस जो साधक होईना उसको लागिबन यो ध्यान यो अभ्यास गनुचित छो इती यो गिता बन्नु परो सुतन अगाडी वा सुतन लागदा आमी सुन्नेत सहित जाओं निद्रामा सुन्नेत सहित जाओं निद्रा अगाडी सुन्नेता को इस्तिति बनावन सकूं यो अभ्यास ड्वारा नैस सही साधान मानिस को जुन्चेतन इस्तर उच्छ छाईन उनिहरुडे अभ्यास ड्वारा नैस एधी सुन्नेता को अनुभाव गाड़न सक्ने स्तिति बनावन सक्ने हो भने जो कोही को लागिबने निद्रामा जाना सहत छो जो कोहीले येश गाड़ा गहीरो रो पून निद्रा भोग न सक्छ अथा सभी भन्दा पहिला रो सभी को लागिबनेता को अनुभाव यो जुन्चुके द्यान साधना द्वारा यो अनुभाव उन्चर एसलाई बाहिरी बेभारिक दामा अभ्यास द्वारा बाहिरी बेभारमा घोट दाई हेरने रा थोरे समय अली समय रा अली धेरे समय इसरी सुन्नेता को अनुभाव मा रहने आपने अपना अपना आपनाावने घ्यान द्वारा नयचा जो सादक होई मा उशले पनि थोरे ध्यान दाय अपना है इस सुझेता को अभयास गर्दी निद्रा मा जानू अगाळी सुझे एस्थिति मा रअचे सुन्यता sagt नैद्राम। आपनावनों सकीन छे अब बेलुका नहीं जाऊं। नेद्रामा जानों को लागी जब हमें विश्तारमाद जान छेऊं। तपह यहां ध्यान को उपवज़ पनि गर्ण सक्चूंँ ध्यान साधना का उपवज़ पनि गर्ण सक्चूं जुन सुतेरा नहीं गर्णा शकिन्छ शुटेरा गर्णयाशन्मा यो सुतिर गार्ने आशन बिहानी समाई मार जुन सुकी समाई को ध्यान मा पनी शरीरिक रुपमा शरीर लाई अलग गार्ना को लाग लागी आमरे शरीरिक अबस्ता बाट फित्र जाना को लागी शुतिर गर्ने आशन सर्वत्तम आशन हो यो शरीर लाई छोड़दा अपनाईंच और यही आशन सुतनो अगाड़ी रात्रीको ध्यानमा अपनाऊनो उपयुक्त होंच यह माँ शरीर लाई छाड़ींच शरीर लाई छोड़ने अभ्यास आफूर शरीर को सम्वंद अलग गर्ने शरीर लाई हलका सहल्ज रा स्वतन्त्र अनि सिथेल गर्दाई शरीर लाई अपूर बाट छुटाऊने यह आपनों शरीर को एक-एक अंगलाई सुझाव दिये रहा छोड़नों पर छे यह साधार आण यह सुरुवाती रूपमा अडली अभ्यस्त भाई सके पाची शरीर लाई छोड़ने सरीर लाई सिथेल छोड़ने सुझाव के रूपमा मैले सरीर लाई छोड़ देछू बने जुन आपनों आदेश दियेर सुझाव दियेर आग्यें दियेर सरीर छुटाऊने रांपू अलग होने जब शरीर अलग होन छो तब आधा ध्यान लाग्यो इस पच्छी मन लाई बाहिरी महोल बाटो अलग करने मन लाई आपनों बस करने बाहिरी आवाज बाहिरी जुन्सुके घटना जो आपोसमा आउंचा आपनों ओरी परिछ इस बाट अलग रहने अभ्यास मन लाई साच्छी मन को साच्छी मन को हल मन नभायग। साच्छी आत्मस्थ इस्थिति आभू अर्थात आत्म आभू स्वाइम मा रहने इस शरीर अलग छो यहां मन को इस्थिति सुन्नी हुन्छ। आउ यहां में शुदेएन में ले भाहवरी आवाज को मुझा इसक्छाँ। आउ में भाहरी आवाज से वाज को स् eyeliner मृट को स्वाव्या शॅ आयमीर्वावा गुष्एवाग को सावल्याव में को स्वाल्यान om बाहिरे जे भाये कुछा कि बाहिरे भाये कुछा इसमा पनी शरीर अलग छा इस तो इस्थिती को अफ्यास कर देई सुन्ने स्थिती भोगां रो सुन्ने स्थिती भोगने थोरे समाई को छे मता भाय भने एही छे मता लेर सुतं एही छे मता लेर मेद्रामा जाओं अब इसले अभ्यास में गर जाने हो बने उत्तानों लंपसार खुटा सीधा रहात लाई भुई तर्फ या आकास तर्फ हाथ को पंजा लाई भुई तर्फ पनी सही राकास यो दवे तर्फ सही एसरी छोडने राखने रो बाहिरी सहस्ता ल्याउने एकले शुत्न पाने होंच बिस्तारामा सगफर एकले संगाई शुत्यक अबस्ताना होच या संगाई शुत्न छापने पनी थोरी भराखनु परच एक अर्कुमा नच्छ होई योस रो एस सुन्यत सहीत फरी नेद्रामाद जाधानी सुत्नुके आसनमा योटे विस्तारामा तुई जानमा जाना छो या ठूलो छो अज धेरे जाना छो बने पनी आपनो आसनमा जाना सकने इस्तिती तय गरने रा आपनो ठाउमा थोरे ध्यान साधाना गरने फेरी एस बाट बाहिर आयरा उत्तानमे नसुत्ने या उत्तानमे सुद्धा पनी फरक्त परदैना अत्ताई पनी सुद्धा उत्तानो नभैर एवड़ा पाटो मा दाया या बाया आखुले जुन सहाच लाग छा यह दाया रहा बाया पाटो शुत्नु को पनी आपने महत्यो छाओ यह बहुद्धिक उपयोग को लागी महत्यो छाओ बया मस्तिशक रधाया मस्तिशक आप मलाइ जुन मस्तिशक उपयोग नुच भग नुच जसक लए UPयोग मा ल्याउवनुच एस अनुशारत तई गर्ना पने सक्चु दाया रधाया मस्तिशक आपने काम च एस बारे जानुपने हुँच तह छोटो ध्यान आशन सहित भाईशके पच्छी अब सुत्न को लागी एउटा जुन पाटो छर तेस बायां या दायां पाटो ला लिने रहा सुन्यता भोगने यहां पनी शुन्यता सहित निद्रा मा जाने सुन्यता सहित निद्रा मा सहज निद्रा बंदस है यहां गुने पनी कोशिश करन पाटाईद सुन्नेता भायो योटा आशन दायां या बायां कुल्टे फेरेऊं बने सुन्नेता को भोग रा सहाज निद्रामा परवे सुन्छ अतोह निद्राक को लागी सुन्नेता को योग गेता भोग नुद निद्रामा जान परवे को योग गेता यो बनाऊं लो निद्राक को पूण उपायो गरों आशकुल्णा येतीने